हेलो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं मलाई सैंडविच सिर्फ 10 मिनट में। सो इंस्टेंट मलाई सैंडविच है। ढेर सारे मलाई सैंडविच सिर्फ सौ रुपये के कॉस्ट में बन जाएंगे और 10 मिनट के मेहनत में। बहुत ज़्यादा ना टाइम लगेगा, ना ज़्यादा आपको महंगा सामान ख़रीदना है। तो चलिए देखते हैं इस सिंपल और टेस्टी रेसिपी को। यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं रेसिपी की तरफ। पहले यहाँ मैंने लिया है आधा लीटर फुल फैट मिल्क, यानी कि ये होल मिल्क है। तो इसे हम पहले उबाल लेते हैं। तो मैंने दूध को गैस पे चढ़ा दिया और इसे चलाते हुए हम कुक करेंगे और इसको आधा होने तक रिड्यूस करेंगे। तो इतना उबालेंगे कि इसकी क्वांटिटी आधी रह जाए। ये दूध में उबाल आने लग गया है, लेकिन ये बर्तन मुझे थोड़ा छोटा लग रहा है तो मैं इसे एक बड़ी कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर देती हूँ। तो इस कढ़ाई में ट्रांसफ़र करके मैंने इसे अच्छी तरह से गाढ़ा कर लिया है और ये दूध जो है ना, इसकी क्वांटिटी अब आधी रह गई है। तो अब इसमें हम थोड़ी सी और चीज़ें डालेंगे। तो मैं डाल रही हूँ यहाँ पे शक्कर या चीनी। तो दो टेबलस्पून जितनी चीनी बस काफ़ी है इसमें। इसको थोड़ा घुल जाने देंगे। साथ ही मैंने यहाँ लिए थोड़े ड्राई फ्रूट्स, काजू, बादाम और पिस्ता लिए हैं मैंने। आप अपने पसंद से और ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। तो इसमें से आधे मैं भी डाल रही हूँ, आधे हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। और इसे अच्छी तरह से चलाते रहेंगे। चार से पाँच इलायची के दाने कूटे हुए और मैं डाल रही हूँ लास्ट में इसमें दूध में भिगाया हुआ केसर। तो दस बारह धागे केसर के डाले हैं मैंने यहाँ पे। अच्छी तरह से चला लेंगे और दो मिनट के लिए और पका लेंगे जब तक चीनी ना घुल जाए। तो ये पूरा अच्छी तरह से चीनी भी घुल गई है। तो रस मलाई के लिए हमारी रबड़ी यानी कि रस बनकर तैयार है। चलिए अब आगे की तैयारी करते हैं। अब मैंने लिया है one fourth cup milk powder. दो छोटे पैकेट जो है दस रुपये वाले वो आप ले सकते हैं। इसकी जगह पे आप डेयरी वाइटनर भी ले सकते हैं। तो अब इसको मैं डालूंगी इसमें थोड़ा सा ये जो रबड़ी हमने बनाई है ना, ये दो टेबलस्पून जितनी इसमें डाल दूंगी, जिसमें ये अच्छी तरह से घुल जाएगा। ये डाला है मैंने। और थोड़े से इसमें मैं ड्राई फ्रूट्स जो हमने बचाए उसमें से थोड़े से ड्राई फ्रूट्स भी इसमें डाल देंगे। सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और ना इसका एक हम पेस्ट जैसा तैयार कर लेंगे, गाढ़ा पेस्ट बिल्कुल। तो इस तरह से पूरा मैंने मिक्स करके देखिए ऐसा पेस्ट बना लिया है और इसे हम साइड में रखते हैं। तो अब यहाँ मैंने ली है छः स्लाइसेस ब्रेड की। ये ना मिल्क ब्रेड है या फिर इसकी जगह आप वाइट ब्रेड भी ले सकते हैं। तो पहले इसके हम किनारे हटा देंगे इस तरह से।
किनारों को फेंकना नहीं है, आप किनारों से कई रेसिपीज़ बना सकते हैं, केक बना सकते हैं, ब्रेड क्रम्स, बहुत कुछ बना सकते हैं आप इनसे। तो इस तरह से देखिए एक ब्रेड का पेयर मैंने कर दिया है रेडी। इसे हम सैंडविच की तरह ट्रायंगल शेप में काट देंगे और अब इसमें हम ये फिलिंग लगाएंगे। तो एक पेयर ब्रेड का लेंगे, हाथ में पकड़ेंगे और इसमें हम ये फिलिंग लगाएंगे। सिर्फ एक पे ही लगाना है हमें, दूसरा सिर्फ उस पर ढकना है। अच्छी तरह से इस पर फिलिंग लगा दिया और इसको बंद कर देते हैं। तो ये हमारा एक सैंडविच तैयार हो गया। इस तरह से सभी सैंडविच हम तैयार कर देंगे। ये दूसरे में भी लगा देती हूँ। तो इस तरह से मैंने सारे सैंडविचेस बना के रख लिए हैं। अब इनके भी हम दो-दो टुकड़े करेंगे क्योंकि ये काफ़ी बड़े हैं, ये बड़ी सैंडविच ब्रेड है। तो इस तरह से इसको और छोटे करके सबके हम दो-दो टुकड़े कर लेते हैं। तो चलिए अब हम इन्हें ट्रे में सजा देते हैं। तो चलिए एक एक करके इसे हम सजा लेते हैं इस तरह से। बाकी के एक और ट्रे में सजा लेंगे। अब इन पे हम ये जो रबड़ी हमने बनाई है ना, वो फैला देंगे। थोड़े से ड्राई फ्रूट से और इसको सजा देंगे। और ये देखिए हमारा 10 मिनट में सिर्फ कितना बढ़िया मलाई सैंडविच बनकर तैयार है। इसे आप रस मलाई भी कह सकते हैं, मलाई सैंडविच, ये दोनों का कॉम्बिनेशन है। बनाइए इसे और परोसिए अपने परिवार को। और ये जो दूसरा है उसे मैं एक और प्लेट में सजा देती हूँ। तो ये एक और ट्रे में मैंने सजा दिया और इस पर भी मैं ये बाकी की रबड़ी जो है वो डाल देती हूँ। कटे हुए ड्राई फ्रूट्स, और ये भी बनकर तैयार है। इसे हमें थोड़ी देर रेफ्रिजरेट करना है, करीब 2-3 घंटे। उसके बाद इसे सर्व कीजिए, ये बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। तो देखिए दो पूरे ट्रे भरकर हमारी ब्रेड की रसमलाई या Bread Malai Sandwich तैयार है। बहुत ही कम मेहनत में, कम समय में, सिर्फ 10 मिनट में बनाया हमने ये सब, और बहुत ही कम खर्चे में। तो बहुत ही इकोनॉमिकल भी पड़ेगी ये मिठाई। तो, अ, 100 रुपये से कम में शायद हमने ये सारी मिठाई बना ली है, जबकि 100 रुपये में हार्डली 2 पीस मिलेंगे आपको दुकान में। तो ज़रूर आप इसे ट्राई कीजिए, इसको ठंडा करके परोसिए और सबको बहुत आनंद आएगा इस डिश का। तो चलिए मिलते हैं फिर और रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।